So okay, so let's talk about the 20 April important current affairs. National List for Intangible Culture Heritage. India के अंदर जो है इसकी बहुत सारी लिस्ट पाई गई है और मिनिस्टर ऑफ कल्चर जो इसको देखता है आसपास के जो भी है। अब इसमें आपको कौन कौन से हैं वो थोड़े बहुत पता होने चाहिए, ठीक है। ये लिस्ट जो है यूनेस्को के द्वारा निकाली जाती है। इंडिया के अंदर बहुत सारे इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज साइट्स हैं, जैसे कि ये आप यहाँ देख सकते हो कि जैसे वैदिक चैंटिंग, रामलीला, रामायण एंड फलाना फलाना टीम का जो भी है, कुंभ मेला जो है सबसे लास्ट में ऐड की गई थी, तो you should know about it. Sankirtan I S के अंदर पूछा गया है कि ये क्या होता है और किस तरह से काम करता है। नेक्स्ट चलते हैं अपन एफडीआई पॉलिसी जो है उसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चेंजेस किए हैं, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से चाइना के लोग जो है इंडिया में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने वाले हैं। इससे जो क्या है कि जो बेचारी कंपनीज़ हैं इंडिया की उनको नुकसान हो सकता है या चाइना इंडिया की बहुत सारी कंपनीज़ को कंट्रोल कर सकता है। तो जो भी अभी इंडिया में के अंदर एफडीआई होंगे वो गवर्नमेंट के अप्रूवल के बाद ही किए जाएंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि अभी S D S C F S D F C के अंदर भी one point zero one percent जो शेयर है वो चाइना ने खरीद लिया है स्टॉक मार्केट के माध्यम से, which is a very dangerous situation in upcoming scenarios. इसके अलावा इंडिया, इंडिया के अंदर लगभग 26 मिलियन का जो है डॉलर का जो है चाइना के लोग इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं इन इंडिया। नेक्स्ट चलते हैं अपन। कोरोना वायरस जो होता है वो एक सिंगल स्ट्रैंड होता है, ध्यान रखना सिंगल स्ट्रैंड डबल स्ट्रैंड नहीं होता है। सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस होता है जो कि एनिमल्स और इंसानों दोनों के अंदर हो सकता है ये, और इसके अलग-अलग सब टाइप्स होते हैं जैसे अल्फा बीटा गामा एंड फलाना टिमका। We are not going into that detail but you should know. इसके अलावा जो 2019 में जो वायरस आया है वो सार्स कोव टू पता नहीं किस तरह का वुहान से ये जनरेट हुआ है, we already know about it. Next चलते हैं। इस्लामोफोबिया का मतलब ये है कि जो कोरोना वायरस हो रहा है वो इस्लाम यानी कि मुसलमानों की वजह से इंडिया में हो रहा है, because of the Tablighi Jamaat and फालतू की बातें ऐसी। तो एक्चुअली आई जो ये ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन है उसमें 57 देश आते हैं। ये इंटर गवर्नमेंटल बॉडी होती है, ये मुस्लिम लोगों को सपोर्ट करती है, लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा। तो ये 69 के अंदर फाउंड हुई थी और फलाना फलाना टीम का जो भी है, as you can see in the map these are the red, red countries are the Muslim countries. Next चलते हैं अपन इलेक्ट्रिसिटी जो है उसके अंदर कुछ अमेंडमेंट अभी किए गए हैं। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात की जा रही है और इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है और जो प्राइवेटाइजेशन है उसकी बात की जा रही है कि जो इलेक्ट्रिक सेक्टर है उन सब में ये चीज़ें होनी चाहिए। अभी हाल ही के अंदर ये देखा गया है कि कोई अथॉरिटी बनाने की बात की जा रही है जिसमें हाई कोर्ट का जो, जो जज होगा वो आ, इसका हेड होगा, रिटायर्ड जज। लेकिन अब ये बनाई नहीं गई है, इसको सिविल कोर्ट की पावर दी जाएगी, लेकिन जब ये बनेगी इस अथॉरिटी तब इसके बारे में पढ़ लेंगे। नेक्स्ट चलते हैं अपन।
टर्बो या ट्राइबो ई मास्क क्या होते हैं और ट्राइबो इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है। अब ये ट्राइबो ई जो एक मास्क बनाया गया है, जब आप इस मास्क को पहनते हो और आपके शरीर यानी आपके मास्क के अंदर कोई इन्फेक्शन या वायरस घुसता है तो इलेक्ट्रिक चार्ज की वजह से वो वायरस या तो मर जाएगा या फिर डिस इन, इनएक्टिव हो जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार के एक्सटर्नल पावर के यूज़ नहीं किया गया है। ये इलेक्ट्रोस्टैटिक कॉन्सेप्ट पे वर्क करता है। इसमें क्या होता है कि जब दो लेयर आपस में एक दूसरे से टकराती हैं या रब होती हैं तो रब होने की वजह से एक चार्ज जनरेट होता है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपस में मिलता है और उस वायरस को ख़त्म कर देता है। तो ये नाइलॉन और सिल्क के कपड़े या पॉलीप्रोपाइनिन वगैरह जो इसके अंदर यूज़ किया गया है। अब ये ट्राइबो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है? ट्राइबो इलेक्ट्रिक में क्या होता है कि जब दो सरफेस आपस में कांटेक्ट लाती हैं, यानी ये दो सरफेस हैं, जब इन दोनों को आपस में चिपकाया जाता है और अलग किया जाता है, तब क्या होता है कि एक इलेक्ट्रिक चार्ज जनरेट होता है। तो एक में तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा कि क्या होता है। जिस तरह से आप प्लास्टिक पेन को अपने कपड़े पे रगड़ते हो तो एक अजीब सा इलेक्ट्रिक चार्ज जनरेट होता है, स्पेशली कॉटन के जो कपड़े होते हैं, तो you already know about it. Next चलते हैं, कोई डिपार्टमेंट ऑफ साइंस है, उसने लिथियम जाइंट एक स्टार की खोज की है जहाँ पे बहुत सारा लिथियम पाया गया है, तो उसके बारे में कुछ चर्चा की गई है। It's not that important but you should know about lithium. Lithium जो है गैलेक्सी के अंदर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, ऐसा कहना है बिग बैंग न्यूक्लियोसिंथेसिस एक थ्योरी है उसके अनुसार। लिथियम जो है वो एक, एक इंपॉर्टेंट कंटेंट होता है जो कि हाइड्रोजन और हीलियम के बाद थर्ड नंबर पे आता है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड नंबर पे लिथियम आता है, ऐसा कहना है बिग बैंग न्यूक्लियो सिंथेसिस थ्योरी का। अब जो ये big bang nucleo nucleosynthesis theory होती है, इसे बताता है कि इस, इस पूरे यूनिवर्स में लगभग 25% जो है वो हीलियम है। इसके अलावा बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी के अंदर लिथियम भी पाया जाता है, पर वो काफ़ी प्रीडोमिनेट होता है। लिथियम जो होता है काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल होता है और बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है। ये एक तरह का मेटल होता है जो सबसे लाइट होता है, मेटल सबसे लाइट, दुनिया का सबसे लाइट मेटल है ये। और इसकी जो हाईएस्ट हीट कैपेसिटी और फालतू की दूसरी बातें भी हैं। इसको मिरिकल एलिमेंट के नाम से भी जाना जाता है लिथियम को। नेक्स्ट चलते हैं अपन। ये कोई ड्रग है एंटीवायरल, ये अपने कोई काम की नहीं है, नॉट इम्पोर्टेंट. ब्रेजल्स क्या होते हैं? ब्लाजर्स जो होते हैं वो बेसिकली ब्राइटेस्ट जो ऑब्जेक्ट होते हैं पूरी दुनिया के अंदर। यहाँ पे एक फ़ोटो देख सकते हो आप, as you can see here, ये बहुत ज़्यादा चमकीले होते हैं और इनके पावर सोर्स जो होता है वो होता है सुपर मैसिव ब्लैक होल, यानी ब्लैक होल की वजह से क्या होता है, इनकी ब्राइटनेस होती है। अब ये क्यों, ऐसा क्यों होता है, we don't know about it, but जो ब्लेजर्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा चमकीले यानी ब्राइट होते हैं।
नेक्स्ट चलते हैं, कोई अंगूर हैं उनको जीआई टैग दिया गया था 2013 में, नॉट इंपॉर्टेंट, तेरह की न्यूज़ अपनी नहीं पढ़नी है। नेक्स्ट चलते हैं इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो डेब्ट यानी कर्जा। देखिए अगर कोई एनआरआई इंडिया में अगर पैसा जमा कराता है तो वो भी भारत के ऊपर कर्जा ही है, क्योंकि वो कभी भी मांग सकता है, ठीक है। एफडीआई जो है कर्जा नहीं होता है, एफडीआई जो होता है वो इन्वेस्टमेंट होता है। भारत में लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों ही प्रकार के उधार जो है भारत लेता है और you should know about it. Short term जो होता है एक साल या उससे कम के लिए लिया जाता है, जैसे ट्रेजरी बिल्स हो गए या सिक्योरिटी हो गई, उसके आधार पर सरकार जो है उधार लेती है। ट्रेजरी बिल जो है वो सेंटर द्वारा ली जाती है, स्टेट गवर्नमेंट के पास ट्रेजरी बिल के पावर नहीं होते हैं। एक्सचेंज रेट की अगर हम बात करें तो वो क्यों अफेक्ट होती है? Exchange rate balance of payment से अफेक्ट होती है और सेंट्रल बैंक अगर चाहे तो उससे अफेक्ट हो सकती है। एक्सचेंज रेट मतलब एक डॉलर की जो प्राइस है वो रुपीज़ के अंदर कितनी होगी, वो बैलेंस ऑफ पेमेंट या सेंट्रल बैंक डिसाइड कर सकता है। तो भारत के अंदर जो है फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट चलता है, हालांकि फिक्स भी होता है जिसमें गवर्नमेंट जो है अपने हिसाब से इंटरफेयर करती है, लेकिन भारत के अंदर क्या होता है कि जो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है उसके हिसाब से भारत के अंदर भी फ्लक्चुएशन आते रहते हैं प्राइस के अंदर, ध्यान रखिए। Free adjustment of currency exchange rate, currency exchange rate का फॉरेक्स यानी कि जो मार्केट होता है उससे किस तरह से लिंक है। देखिए इसको समझने के लिए सबसे पहले लेते हैं स्टेरिलाइजेशन। स्टेरिलाइजेशन का मतलब होता है कि मार्केट में लिक्विडिटी का या तो इन्फ्यूज़ किया जाए या सब्सट्रैक्ट किया जाए, यानी मार्केट के अंदर जितना भी कैश या तो उसको कम कर दो या फिर ज़्यादा कर दो, ऐसा सेंट्रल बैंक कर सकता है। अगर सेंट्रल बैंक ऐसा करता है तो आपकी एक्सचेंज रेट प्रभावित होगी हंड्रेड परसेंट। लेकिन अगर आप किसी चीज़ को एक्सपोर्ट करते हो, यानी सपोज के भाई इंडिया के अंदर डायमंड जो है या फिर आ, बहुत सारे ऐसे डायमंड हैं जो एक्सपोर्ट किए जाते हैं, तो उस एक्सपोर्ट करने से एक्सचेंज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अनटिल अनलेस जब तक आप उसको बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर यूज़ नहीं करते, ठीक है। तो export does not affect our exchange rate policies, that you should know. Next चलते हैं सीपीआई की अपन बात करें तो जो एग्रीकल्चर और जो गांव जो होता है उसको निकालता है लेबर ब्यूरो के द्वारा निकाली जाती है सीपीआई को। अब अपन चलते हैं हेडलाइन इन्फ्लेशन की अपन बात करते हैं। हेडलाइन हेडलाइन इन्फ्लेशन जो होता है उसके अंदर फूड और जो एनर्जी होती है उसकी प्राइस को काउंट किया जाता है। फूड और एनर्जी जो होता है हाईली वॉलेटाइल होते हैं, यानी ये काफ़ी इनकी प्राइस चेंज होती रहती है, इसलिए ये एक्यूरेट पिक्चर नहीं बताती है कि मार्केट में इन्फ्लेशन कितना चल रहा है। हालांकि सीपीआई जो है वो आरबीआई के द्वारा यूज़ की जाती है ताकि इन्फ्लेशन को मेज़र किया जा सके। नेक्स्ट चलते हैं repo rate, reverse repo rate की बात करें। भारत सरकार ने अभी रिवर्स रेपो रेट को कम कर दिया है। इससे क्या होगा कि जो बैंक होंगे वो आरबीआई के अंदर अपना पैसा नहीं डालेंगे। इससे क्या होगा कि बैंक वाले जनता को पैसा देंगे और इससे जनता को फ़ायदा होगा।
It's a very simple thing. Liquidity coverage ratio क्या होता है, इसको समझ सकते हैं कि जैसे आपकी सैलरी सौ रुपये है तो सौ में से आपको तैंतीस रुपये बचाने ही बचाने हैं ताकि आपके वो मुसीबत में काम आए। इसी तरह से एलसीआर में क्या होता है कि आपके पास एक लिक्विड एसेट होती है जिसको आप स्ट्रेस के अंदर यूज़ करते हो, तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और आपकी जो शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस होते हैं उसको आप मीट कर सकते हो, इसको एलसीआर कहते हैं। ये बेसल थ्री नॉर्म्स के अंदर आते हैं और अभी एलसीआर की रिक्वायरमेंट आरबीआई ने रिड्यूस कर दी है। अभी आरबीआई ने अस्सी प्रतिशत कर दी है, फिर बाद में ये नब्बे हो जाएगी, फिर बाद में वापस हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, जब रिक्वायरमेंट आएगी तब देखा जाएगा उसको। नेक्स्ट चलते हैं। कोरोना वायरस की अगर बात करें तो ये सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस होता है और ये इंसानों जानवरों में सब में किसी में भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, कॉमन सेंस की बातें हैं। नेक्स्ट चलते हैं यूएन कैड की अपन बात करें तो इसका चौदहवां संस्करण 2019 में भारत में पहली बार करवाया गया है डेजर्टिफिकेशन को लेकर के। इसका जो निर्माण हुआ है वो हुआ है रियो का एजेंडा 21 जब आया था तब उसके अंदर इसकी यूएन कैड की रिकमेंडेशन दी गई थी और उस वक्त ये बन के आया था। और दो फिर उस वक्त जो बनी थी उसकी थीम भी कुछ अलग थी। हालांकि ये चौरानवे के अंदर बना है और इसके जो फैसले होते हैं एनवायरनमेंट को लेकर के वो बाइंडिंग होते हैं सारे देशों के ऊपर, तो it is something important. Bharat के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट इसकी नोडल एजेंसी है। इमरजेंसी रेस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम की बात करें तो वो गृह मंत्रालय के अंदर आता है और इसको वन वन टू निर्भया केस के बाद बनाया गया था। नेक्स्ट चलते हैं, नेशनल साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर जो है वो गृह मंत्रालय के अंदर आता है। जनरली साइबर यानी कि पुलिस से रिलेटेड अगर कोई भी सेंटर पे कोई अगर दिक्कत आती है तो गृह मंत्रालय इसको संभालता है। नेक्स्ट चलते हैं, भारत आपकी बॉडी जो होती है उसके अंदर हैवी मेटल जो होते हैं वो एक, एकत्रित हो सकते हैं और हैवी मेटल जो है, हैवी मेटल जो होते हैं उसको डिटॉक्सीफाई या यानी उसको निकालना बहुत मुश्किल काम होता है एक्चुअली। नेक्स्ट चलते हैं, पाकी या पखोई जो टाइगर रिजर्व है वो अरुणाचल प्रदेश में है और ये I S दो हज़ार सत्रह में पूछा गया क्वेश्चन था। चित्रा जीन लैंप जो है ये एक्चुअली इंडिया ने बनाया है। ये एन, एन का मतलब एक समय नोटी जीन जो है उसको फाइंड आउट करना है, कोरोना वायरस का ये जीन होता है और ये गुड है कोरोना की टेस्टिंग के लिए। Finish finish, thank you.